क्रोध के उन्माद में नहीं होता है समस्या का निदान, किन्तु जो शांत चित्त है वो हर समस्या का हल धूंड सकता है एक बात सदेवस मरन रखना चंदरगुद, कोई भी नियती जनहित समस्या मानवी अक्षमताओं से बड़ी नहीं होती समस्या मात्र इतनी सी है कि अधिकतर लोग कठीनाईयों को केवल देखते रहते हैं किन्तु कुछ लोग कठीनाईयों के बीच रहकर भी अपने लक्ष को प्राप्त करने की खिशमता रखते हैं इतिहास में केवल उनी का नाम लिखा जाता है जो विशम से विशम परिस्तितियों में रहकर भी अपने लक्ष को ध्रिष्टी में रखकर लक्ष प्राप्ती के मार्ग में आने वाली कठीनाईयों को समूल सुलजा लेते हैं इतिहास साक्षी है चंद्रगू महान वही बन पाया है जिसने अपनी कठीनाईयों को आगे बढ़ने का आउसर समझ लिया जिसने अपनी कमियों को निर्बलता नहीं अपनी शक्ति बना लिया हो असंभाव दिखने वाला निर्बलता होता क्या है एक ऐसा कठिन निर्बलता जो लिया जा सकता है इसलिए चाहे जितना असंभाव लगे निर्बलता लों क्योंकि समस्या को निर्बलता लेने से खीचोगे तो समस्या तुम्हें खाजाए निरने लेने में साहस करो, फिर देखो इतिहास तुम्हारा नाम कैसे अमर बना देता है एक सरल नियम है चंद्रगुप्त, समस्या तुम्हे समाप्त करें, उससे पहले तुम समस्या को समाप्त कर दो जड़ से मिटा दो, ताकि वो अपना सर ही ना उपा है झाल